अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। प्यारे बच्चों, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। Science की ऑनलाइन क्लास में आप सभी बच्चों का welcome है। सभी बच्चे अपनी Science की बुक्स एंड कॉपीज़ ओपन कर लीजिए। आज हम Science के चैप्टर नंबर 16 का बुक वर्क भी करेंगे और कॉपी वर्क भी करेंगे। तो पेज नंबर 203 अपनी बुक्स में ओपन कर लीजिए। इसमें है question number 1, mark T if the statement is true and F if it, if it is false. अगर नीचे यहाँ कुछ स्टेटमेंट दी गई हैं, अगर स्टेटमेंट सही है तो आपको टी पर मार्क करना है, यानी ट्रू के लिए टी मार्क करना है, और अगर स्टेटमेंट गलत है तो आपको एफ पर मार्क करना है फॉल्स के लिए। तो ए पार्ट है the fresh water stored in the ground is much more than that present in the rivers and lakes of the world. इसमें कहा गया है कि फ्रेश वाटर जो ज़मीन के नीचे प्रेजेंट है, क्या वो पूरी दुनिया में जितनी भी नदियाँ और तालाब हैं उनसे ज़्यादा है? तो ये क्या है? ये ट्रू है, ये स्टेटमेंट सही है, क्योंकि ज़मीन के नीचे सबसे नदी और तालाबों से ज़्यादा पानी है। बी पार्ट है water shortage is a problem faced only by people living in rural areas. इसमें कहा गया है कि ये जो वाटर शॉर्टेज प्रॉब्लम है, क्या ये सिर्फ रूरल एरियाज़ में ही फेस करनी पड़ रही है लोगों को? तो ये स्टेटमेंट कैसी है? ये स्टेटमेंट फॉल्स है। चाहे गांव है या शहर है, सब जगह पानी की शॉर्टेज है, हर जगह पर दुनिया में। नेक्स्ट है C part, water from rivers is the only source for irrigation in the fields. इसमें कहा गया है कि फसलों की सिंचाई के लिए क्या सिर्फ नदियों से ही पानी खींचना सिर्फ यही एक साधन है फसलों की सिंचाई के लिए कि सिर्फ नदियों से ही पानी लिया जाता है? तो ये स्टेटमेंट फॉल्स है। ज़मीन के नीचे से भी पानी को खींचकर फसलों के लिए इस्तेमाल किया जाता है, फसलों की सिंचाई के लिए इस्तेमाल किया जाता है। नेक्स्ट है D part, rain is the ultimate source of water. क्या बारिश अल्टीमेट सोर्स है वाटर का? तो ये स्टेटमेंट ट्रू है। अब नेक्स्ट है बुक वर्क का क्वेश्चन नंबर 6, बाकी सब क्वेश्चन आंसर्स हैं 2 3 4 5। अ, इसमें है fill in the blanks with the appropriate answers. आपको जो सही आंसर है वही देना है। ए पार्ट है people obtain ground water through dash and dash. ज़मीन के नीचे से पानी किसके द्वारा निकाला जाता है, किसके द्वारा खींचा जाता है? हैंडपंप के ज़रिए से। तो फर्स्ट लिखेंगे हैंडपंप एंड सेकंड है ट्यूबवेल्स। जो ट्यूबवेल्स होती है ना, उनके ज़रिए से ज़मीन के नीचे से पानी निकाला जाता है या खींचा जाता है। अब है next, 3 forms of water are dash dash and dash. पानी की 3 फॉर्म्स कौन कौन सी है? सॉलिड, सॉलिड में क्या आता है? आइस या स्नो वगैरह। लिक्विड, जैसा नॉर्मल वाटर होता है वो लिक्विड फॉर्म में ही होता है। एंड गैस, गैसियस फॉर्म में भी प्रेजेंट है, कहाँ? हमारे एटमॉस्फेयर में। नेक्स्ट है C part, the water bearing layer of the earth is dash.
यहाँ क्या आएगा? Aquifer, A Q U I F E R. अब है next D part, the process of water seepage into the ground is called dash. पानी, जब बारिश होती है तो उसके बाद जो पानी है वो ज़मीन के नीचे से, या सॉरी ज़मीन पर से ज़मीन के ऊपर होता है ना, जब बारिश होती है तो उसके बाद जब वो वापस से ज़मीन के नीचे चला जाता है तो उसको क्या कहते हैं प्रोसेस को? इनफिल्ट्रेशन, कि वो वापस से नीचे चला जाता है, इनफिल्ट्रेशन। नेक्स्ट है question number seven, which of the following is not responsible for water shortage. किसकी वजह से, कौन वाटर शॉर्टेज के लिए रिस्पॉन्सिबल नहीं है? रैपिड ग्रोथ ऑफ इंडस्ट्रीज, अगर इंडस्ट्रीज ज़्यादा बढ़ेंगी, बढ़ेंगी, तेज़ी से बढ़ेंगी तो पानी की भी ज़रूरत जो है, पानी की जो मांग है वो भी जल्दी से बढ़ेगी, यानी बहुत तेज़ी से बढ़ेगी। नेक्स्ट है इंक्रीजिंग पॉपुलेशन, जाहिर सी बात है पॉपुलेशन बढ़ेगी तो खाने की, पानी की, हर चीज़ की जो ज़रूरत है वो भी बढ़ जाएगी। थर्ड है हेवी रेनफॉल, यानी कि तेज़ बारिश, यानी कि तेज़ ज़्यादा मात्रा में बारिश, तो ये रिस्पॉन्सिबल नहीं है वाटर शॉर्टेज के लिए, क्योंकि अगर हेवी रेनफॉल होगी तो जो पानी से रिलेटेड प्रॉब्लम्स हैं वो सॉल्व हो जाएंगी। उसके बाद है next question number eight, choose the correct option. The total water in the lakes and rivers of the world remains constant, यानी कि जो सारा पानी है वो नदियों में, तालाबों में, पूरी दुनिया में जो है वो कांस्टेंट है, यानी कि बिल्कुल सेम है, इक्वल है। सेकंड है under the ground remains constant, या जो ज़मीन के नीचे है वो कांस्टेंट है, वो कभी कम ज़्यादा नहीं होता। जब बारिश नहीं होती तो कम ज़्यादा हो जाता है, तो इसलिए ये भी गलत है। In the seas and oceans of the world remains constant, जो समुद्रों में और महासागरों में जो पानी है वो हमेशा बिल्कुल सेम रहता है, क्या वो कम ज़्यादा नहीं होता? वो भी कम ज़्यादा होता है। जब गर्मियाँ आती हैं तो इवेपोरेशन के थ्रू वो कम हो जाता है और बरसात के टाइम पर ज़्यादा हो जाता है, तो इसलिए कांस्टेंट नहीं होता। कांस्टेंट का मतलब होता है बिल्कुल इक्वल रहना, सेम। नेक्स्ट है fourth part, of the water of the world remains constant, कि पूरी दुनिया में जितना भी हमारी वाटर साइकिल है वो सबको मिलाकर जो है वो टोटल वाटर, यानी जो टोटल वाटर है पूरा ज़मीन के नीचे से लेकर और बादलों तक सब जगह का वो पूरी दुनिया में कांस्टेंट है। आप करेंगे क्वेश्चन आंसर्स। तो सबसे पहले सभी स्टूडेंट्स अपनी science की कॉपीज़ ओपन कर लीजिए, डेट मेंशन कीजिए आज की, chapter number 16 water a precious resource. उसके बाद क्वेश्चन नंबर 1 बुक वर्क था तो क्वेश्चन नंबर 2 से स्टार्ट करेंगे। Explain how ground water is recharge, कि ग्राउंड वाटर किस तरीके से रिचार्ज होता है। तो इसका आंसर है the ground water gets recharge through the process of infiltration. Infiltration का जो प्रोसेस है उससे ग्राउंड वाटर क्या होता है, रिचार्ज होता है।
यानी जब बारिश होती है तो उसके बाद जो बारिश का पानी होता है वो धीरे धीरे क्या करता है, ज़मीन के नीचे चला जाता है। It means seep seeping of water from rivers and lakes into the empty spaces and cracks deep below the ground. यानी कि जो ज़मीन के नीचे एम्प्टी स्पेसेस है, यानी जो खाली जगह है, वहाँ पर पानी क्या हो जाता है, घुस जाता है, वहाँ पर पानी चला जाता है। तो इसी तरीके से ग्राउंड वाटर जो है वो रिचार्ज होता है। नेक्स्ट है question number three, there are ten tube wells in a lane of fifty houses, what could be the long term impact on the water table. देखिए दस ट्यूबवेल्स लगाई है उन्होंने एक लाइन में, और एक लाइन में पचास घर हैं और उसमें दस ट्यूबवेल्स हैं। उसके बाद आपसे पूछा गया है what could be the long term impact on the water table, कि वाटर टेबल के ऊपर इसका क्या असर पड़ेगा, आपसे ये पूछा गया है। तो आंसर नंबर थ्री है, a huge amount of water will be pumped out from these ten tubewells, कि इन ट्यूबवेल्स के ज़रिए से बहुत ही बड़ी अमाउंट में पानी जो है वो पंप्ड किया जाएगा, यानी ज़मीन के नीचे से खींचा जाएगा। And it will result in the depletion of the ground water, जिसकी, जिससे ग्राउंड वाटर जो है उसका डिप्लीशन हो जाएगा। Consequently, the water table will go deeper and deeper with the time, and in longer term it will affect the availability of water in that area. और उसका प्रभाव क्या पड़ेगा, उसका प्रभाव ये पड़ेगा कि धीरे-धीरे जो पानी है, अगर इतना सपोज इतना गहरा है पानी, तो जब इसमें से खींचते रहेंगे पानी को बार-बार वो ऊपर जाता रहेगा, तो और नीचे और नीचे और नीचे, यानी कि और गहराई से पानी की ज़रूर, पानी को खींचने की ज़रूरत पड़ेगी। तो यहाँ से जब पानी ले-, जाना शुरू होगा तो पहले इतना बचेगा, फिर इतना, फिर इतना, फिर इतना, फिर इतना कम होते होते बहुत ज़्यादा कम हो जाएगा, जिससे पानी की बहुत ज़्यादा शॉर्टेज हो जाएगी, है ना। अब नेक्स्ट है question number four, you have been asked to maintain a garden, how will you minimise the use of water. यहाँ पर आपसे गार्डन मेंटेन करने के लिए कहा गया है, how will you minimise the use of water, कि आप उसमें कम से कम पानी का यूज़ किस तरीके कैसे कर सकोगे, आपसे ये पूछा गया है। तो answer number four, the use of water can be minimised by, first है using drip irrigation, drip irrigation का यूज़ करेंगे, यानी कि जो फसलों की सिंचाई है उसमें उसको नालियों, न, उसमें नालियाँ बनाकर और उससे सिंचाई की जाएगी। सेकंड है preventing the leakage in the drains in the delivery of pipes, leakage का ध्यान रखा जाएगा कि जो भी ड्रेन्स वगैरह हैं उसमें लीकेज ना हो पाइप।
थर्ड है filling the burrow of snakes and rats. जो सांप और जो चूहे वगैरह होते हैं वो बिल बना देते हैं, तो उनको फिल करने के लिए, यानी कि उनको उनकी फिलिंग करने के लिए कहा जाएगा, यानी कि वो आपको करनी पड़ेगी। नेक्स्ट है question number five, explain the factors responsible for the depletion of water table. क्या क्या फैक्टर्स हैं जिसकी वजह से जो वाटर टेबल है वो डिप्लीट हो रहा है, वो टूटता जा रहा है। आंसर नंबर फाइव है factors responsible for the depletion of water table are, first है इंक्रीजिंग पॉपुलेशन। जैसे जैसे पॉपुलेशन इंक्रीज हो रही है उसी तरीके से पानी की जो मांग है वो भी बढ़ती जा रही है और उसी की वजह से वाटर टेबल जो है वो डिप्लीट हो रहा है। तो increasing population creates more demand of water for the construction of houses, shops, offices and roads. It decreases the open area like parks and playgrounds. देखिए पॉपुलेशन इंक्रीज हो रही है तो उसके हिसाब से ही लोगों के रहने की यानी पानी की भी ज़रूरत बढ़ेगी। लोग रह रहे हैं तो घर बनाने के लिए भी पानी चाहिए, दुकानों के लिए भी पानी चाहिए, कारोबार कर रहे हैं तो उसमें भी पानी चाहिए, ऑफिसेज बन रहे हैं उसके लिए भी पानी चाहिए, रोड बनेंगे तो रोड रोडों को बनाने के लिए भी पानी चाहिए। और जो पार्क्स और प्ले प्लेग्राउंड का जो एरिया है वो कम होता जा रहा है क्योंकि सब जगह घर बनते जा रहे हैं, सब रेजिडेंशियल एरियाज बनते जा रहे हैं। This in turn decreases the seepage of rain water into the ground. और इसी की वजह से जो रेन वाटर है वो ग्राउंड तक नहीं पहुंच पा रहा है और उसमें कमी आ रही है क्योंकि उसे पहले से ही यूज़ कर लिया जाता है। नेक्स्ट है सेकंड, इंक्रीजिंग इंडस्ट्रीज़। अब पॉपुलेशन बढ़ेगी तो जाहिर सी बात है कि इंडस्ट्रीज़ भी बढ़े बढ़ेंगी, तो जो इंडस्ट्रीज़ है वो भी बढ़ती जा रही हैं। Water is use by all the industries. जैसा कि आपको पता है कि सभी इंडस्ट्रीज़ में पानी का इस्तेमाल किया जाता है। Water use by most of the industries is drawn from the ground. और कई सारी इंडस्ट्रीज़ में जो पानी है वो ज़मीन के नीचे से ही पाइप के थ्रू खींचा जाता है। नेक्स्ट है कुछ third part, agricultural activities. Agricultural activities में भी पानी की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। Farmers have to use ground water for irrigation. जो फार्मर्स हैं यानी जो किसान हैं वो ग्राउंड वाटर का इस्तेमाल करते हैं इरिगेशन के लिए, यानी कि फसलों की सिंचाई के लिए। Population pressure on agriculture forces increasing use of ground water day by day. जैसे कि पॉपुलेशन बढ़ रही है तो भाई उनके खाने का भी इंतज़ाम चाहिए, तो जब आप जब फसलों को उगाया जाता है तो वहाँ पर भी पानी की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। आपको पता है कि भाई पेड़ पौधों को बड़े होने के लिए, इतना प्रिपेयर होने के लिए कि वो उसमें फल लग सकें, सब्जियाँ लग सकें, पानी की तो बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। तो this result in the depletion of water table, और इसी की वजह से जो वाटर टेबल है वो डिप्लीट होता जा रहा है। उसके बाद है last question, question number nine, make a sketch showing ground water and water table, label it. आपको इस तरीके से जो प्लेन वाला पेज है, आप आपके पास science की प्रैक्टिकल कॉपी है तो उसमें आपको ये पूरा डायग्राम बनाना है। इसमें ये आपको ग्राउंड वाटर टेबल आपको पूरी ड्रॉ करनी है, अच्छे से कलरिंग कर लीजिएगा, आपकी बुक में कलर भी है। इसी के साथ चैप्टर नंबर सिक्सटीन आपका कंप्लीट हो हो चुका है। Thank you very much. अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।